Hello, good morning dear students. Standard first, subject English, lesson number eleventh. Lesson का name Pussy comes home. Pussy घर आ जाती है। पुसी एक बिल्ली है। ये लेसन रीड कर लिया। आज हम क्या करेंगे? Exercise इसकी देखो, multiple choice questions. Tick the correct option. जो करेक्ट ऑप्शन है उस पर टिक करना है। The dash is resting in the portico. जो पोर्टिको बरामदा उसमें कौन आराम कर रहा था? डॉग, कुत्ता। The sun dips behind the dash. जो सन है, सूर्य है, वो किसके पीछे छिप रहा था? हिल्स, पहाड़ियों के पीछे। थर्ड देखो, there is light in the, light कहाँ थी? Kitchen. Pussy closes her, Pussy है जो क्या क्लोज कर ली, बंद कर ली? आईज, आंखें। बी देखो, tick the right and cross the wrong statement. Pussy is left all alone. इन सब में से पुसी क्या होगी? अकेली होगी, ये सही है। The birds do not fly on their nest. जो पक्षी है वो नहीं उड़ रहे थे नेस्ट, घोंसले की तरफ, ये गलत है, घोंसले की तरफ ही जा रहे थे पक्षी। Pussy does not go to her basket. जो पुसी है वो नहीं गई कहाँ पे? बास्केट, टोकरी के अंदर, ये भी गलत है, लास्ट में बास्केट के अंदर ही जाती है। The cook is cooking dinner. जो रसोई है वो खाना बना रहा था, ये सही है। सी देखो, fill in the blanks. She goes to sleep where dash I nap. You can not dash here sleep here, यहाँ भी नहीं सो सकते। The sun dash behind the hills. जो सन है वो किसके पीछे था? बिहाइंड द हिल, पहाड़ियों के पीछे। Answer the following questions. Who is tired? थका हुआ कौन था? Pussy. What is making a noise in the kitchen? रसोई के अंदर शोर कौन मचा रहा था? पुसी। यहाँ पे आएगा cooking. Who is in the portico? Portico बरामदे के अंदर कौन था? Dog. Where does the cat finally go to sleep? जो कैट है वो फाइनली कहाँ जाकर सो गई थी? बास्केट के अंदर। आप अपने बुक्स के अंदर अच्छी अच्छी राइटिंग में ये Exercise fill up करोगे। Thanks, have a nice day.